परवल बेचे जाइब भागलपुर, ए राजा मत रह दूर।
आज से 20 साल पहले जब मैं वहाँ परफॉर्म कर रही थी तो सामने लालू प्रसाद जी भी थे और मुझे वो घटना याद आती है कि लालू जी ने जब मेरा गाना सुना वहाँ पे और उन्होंने मुझे बस अपने मंच पे, मंच के ऊपर से मुझे नीचे बुलाया और उन्होंने अपने सारे जो पैसे के बैग था उन्होंने उसे खोल दिया और बोला कि तेरा जितना है से उठावे के बाद तो उठा लो।
देवी जी जो भोजपुरी के गायक हैं वो आजकल करोड़ों की गाड़ी खरीद लेते हैं, गले में मोटा मोटा सोना का चैन पहनते हैं, लेकिन आप ऐसी गायिका हैं कि आप Bihar की होकर जाकर पहाड़ों पर आप संगीत का आश्रम बनाती हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं रिसर्च करने के लिए, कैसा लगता
जो लोग बहुत सुख सुविधा में रहने वाले हैं, जो कि स्विट्जरलैंड में रह रहे हैं, अमेरिका में रह रहे हैं, वो सारे लोग गंगा के सानिध्य के लिए आते हैं। तो हम हमको बड़ा कभी कभी प्राउड फील होता है कि हम लोग इंडिया में हैं और गंगा माँ हमारे इतने करीब है।
पहिले जे चोरी भइले भांग के पुटरिया से, हो घुटना सही ता ले ले जाए कि भोला घर में चोरी भेले गे दाई।
कि घोट
आपको लगता है कि शारदा जी नहीं एक बड़ी जिम्मेवारी आपके ऊपर है?
बिल्कुल, और मेरी यही कोशिश है कि जो भी आ, मतलब जो Bihar के जो पारंपरिक गाने हैं उसको मैं जल्द से जल्द रिकॉर्ड कर पाऊँ ताकि जो यंग जनरेशन है वो भी इससे वाकिफ हो पाए।
जाएंगे एक लाइन भोजपुरी तो बहुत लोगों ने सुना होगा, हिंदी सुना होगा, लेकिन देवी की आवाज में मैं
जोड़े जोड़े नारियर तो है चढ़ैबो ना, ए छठी मैया तोहे चढ़ैबो ना, हे मैया मोरी हाथे ले ले डलरिया, भोरे भोरे अइबो ना।
आमतौर पर भोजपुरी में ऐसी परिपाटी है कि कोई भी भोजपुरी की गायिका 20 वर्षों तक उसी लोकप्रियता के पैमाने पर खरी नहीं उतर सकती है। नाम है देवी कुमार। आमतौर पर Bihar में कुमार लिखने की परंपरा नहीं है और आज हमारे साथ देवी कुमार हैं और उसी अंदाज में है जिस अंदाज में पिछले 20 वर्षों से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भोजपुरी का प्रतिनिधित्व करते हुए आप देख रहे हैं। आइए इन्हीं से जानते हैं इनकी यात्रा को लेकर और नए तेवर को लेकर। सबसे पहले स्वागत।
Thank you so much, और आपका तेवर देख के बहुत अच्छा लगा।
चलिए, बीस वर्षों पहले जब आपने शुरू किया था, गांधी मैदान का मंच था, पहली बार एक बड़ा आयोजन था और देवी छा गई, गाना वही था बहे के पुरवारा।
जी हाँ, बिल्कुल, गांधी मैदान की आपने बात की और वहाँ पे आज से 20 साल पहले जब मैं वहाँ परफॉर्म कर रही थी तो सामने लालू प्रसाद जी भी थे और मुझे वो घटना याद आती है कि लालू जी ने जब मेरा गाना सुना वहाँ पे और उन्होंने मुझे बस अपने मंच पे, मंच के ऊपर से मुझे नीचे बुलाया और उन्होंने अपने सारे जो पैसे के बैग था उन्होंने उसे खोल दिया और बोला कि तेरा जितना है से उठावे के बाद तो उठा लो। और मुझे बड़ा संकोच सा लग रहा था कि भाई कैसे मैं, और फिर उन्होंने खुद से मुझे दस हज़ार रुपये का पुरस्कार उस ज़माने में दिया था, तो वो बहुत ही यादगार पल था मेरे लिए।
देवी जी, एक बड़ा सवाल है कि जिस समय आप आई थी, आपने एकदम वचन दे दिया, भिखारी ठाकुर को गाएंगे, महेंद्र मिश्र को गाएंगे, कभी भी उधर नहीं जाएंगे जिधर इंडस्ट्री कैसेट कंपनियां आपको ले जाना चाहती थी। कितना बड़ा घाटा हुआ कि फायदा हो गया?
बहुत फ़ायदा हुआ। और अ, मुझे लगता है कि जब आपकी जब आप अच्छा, अच्छा कार्य करते हैं तो आपकी आत्मा जो है वो बहुत अच्छा फील करती है, तो ये मेरे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और सिर्फ देखिए, पैसे तो एक मर्डरर भी कमा लेता है, लेकिन जब आप धर्म के रास्ते पे चलकर कोई कुछ भी हासिल करते हैं तो उसका आनंद अलग होता है। तो मुझे लगता है कि मैं अगर जीवन में कुछ भी हासिल करना चाहती हूँ, वो चाहे पैसा हो या शोहरत हो, वो मैं चाहती हूँ कि धर्म के रास्ते से जाके अपने कला के बल पर अच्छे कार्यों से मैं जानी जाऊँ। ये मेरी आ, मतलब ये मेरी उपलब्धि है। अगर अगर मैं अच्छा कार्य कर रही हूँ और लोग मुझे नहीं भी जान रहे हैं तो मैं फिर भी मेरी जो आत्मा है वो संतुष्ट रहेगी कि मैंने अपने जीवन में अच्छा कार्य किया।
देवी जी, एक बड़ा सवाल ये है कि छठ, अगर छठ को पैमाना मान ले भोजपुरी में गायक गायिकाओं का, तो शारदा जी बजी, उसके बाद अनुराधा जी बजी, अजीत कुमार अकेला बजे और उसके बाद देवी ने आया तो धमाल मचा दिया। आपका एक गाना है, इस साल भी छठ में उसी तेवर में था, तो हम चाहेंगे, ऐसे तो छठ के गाने छठ के बाद होते नहीं हैं, लेकिन वो गाना जरूर चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को सुनाएं।
जी हाँ, छठ के गाने मेरे लोग काफ़ी पसंद करते हैं और बहुत सारे गाने। आप बताइए कौन से गाने की बात कर रहे हैं आप?
घूटी धरी धोती भींगे, जो हम लोगों का पारंपरिक छपरा का गीत।
अच्छा चलिए, बहुत सारे हैं। एक जो गाना बहुत पॉपुलर है, जोड़े जोड़े नारियल, मैं सुना देती हूँ। जोड़े जोड़े नारियर, जोड़े जोड़े नारियर तो है चढ़ैबो ना, ए छठी मैया तोहे चढ़ैबो ना, हे मैया मोरी हाथे ले ले डलरिया भोरे भोरे अइबो ना, हे मैया मोरी हाथे ले ले डलरिया भोरे भोरे अइबो ना। झारी झारी चौरा, झारी झारी चौरा, चनन लिपैबो ना, ए छठी मैया चनन लिपैबो ना, हे मैया मोरी पाँचे पाँचे पनवा आ खोइचा में भरैबो ना, हे मैया मोरी पाँचे पाँचे पनवा आ खोइचा में भरैबो ना। जोड़े जोड़े नारियर, जोड़े जोड़े नारियर तो है चढ़ैबो ना, ए छठी मैया तो है चढ़ैबो ना, हे मैया मोरी हाथे ले ले डलरिया भोरे भोरे अइबो ना, हे मैया मोरी पाँचे पाँचे पनवा आ खोइचा में भरैबो ना, करके तोहरी हो पूजनवा मैया सब सुख पैबो।
चलिए, बहुत कम ऐसे सौभाग्यशाली कलाकार होते हैं जिन्हें शारदा जी जैसी विरासत को अपने कंधे पर आगे बढ़ाने की बड़ी जिम्मेवारी मिलती है। देवी जी हमारे साथ है। आपको लगता है कि शारदा जी नहीं एक बड़ी जिम्मेवारी आपके ऊपर है?
बिल्कुल, और मेरी यही कोशिश है कि जो भी आ, मतलब जो Bihar के जो पारंपरिक गाने हैं उसको मैं जल्द से जल्द रिकॉर्ड कर पाऊँ, ताकि जो यंग जनरेशन है वो भी इससे वाकिफ़ हो पाए। तो बस शारदा सिन्हा जी ने भी बहुत सारे अच्छे-अच्छे जो विवाह के गीत हों या शिव विवाह हो या फिर देवी माँ के गाने हों, मतलब उनके गाने भी, और उन्होंने विद्यापति जी को गाया और मैं भी काफ़ी इंस्पायर्ड हुई इससे। मैंने भी एक विद्यापति जी का एक पूरा सीरीज गाया है, विद्यापति के सदाबहार गीत, और उसमें आप देखेंगे कि विद्यापति जी के जो बहुत ही अच्छी-अच्छी रचनाएं हैं उसको मैंने गाने की कोशिश की। और मेरी यही कोशिश रहेगी कि जो भी मतलब भोजपुरी के जो भी अच्छे गीत संगीत है, लोक संगीत है, उसको मैं रिकॉर्ड कर पाऊँ।
चाहेंगे एक लाइन भोजपुरी तो बहुत लोगों ने सुना होगा, हिंदी सुना होगा, लेकिन देवी की आवाज में मैथिली नहीं सुना होगा।
<laughs> आ, मैं आ, आपको थोड़ा सा सुना देती हूँ।
सीधे चलते हैं और देवी जी से सुनवाते हैं आपको मैथिली का गीत।
विद्यापति जी का एक बहुत ही सुंदर गीत है शिव का, वो मैं अपने दर्शकों को सुना देती हूँ।
जी।
भोला घर में चोरी भेल गे दाई, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई। पहिले जे चोरी भइले भांग के पुटरिया से, पहिले जे चोरी भइले भांग के पुटरिया से, हो घुटना सही ता ले ले जाए, कि घुटना सही ता ले ले जाए, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई, कि भोला घर में चोरी भेलै गे दाई।
अब हम इंटरव्यू के आखिरी पड़ाव की तरफ हैं और आपको बता दें कि देवी उन सौभाग्यशाली भोजपुरी की गायिकाओं में इकलौती ऐसी गायिका है जिनके बायोग्राफी पे बॉलीवुड में फिल्म बनी है और इन्हीं के नाम पर, देवी के नाम पर। और एक भोजपुरी फिल्म में भी इन्होंने गजब का अभिनय किया था, फिल्म का नाम था गंगा किनारे प्यार पुकारे। दोनों में आपने हाथ आजमा लिया, भोजपुरी में भी और हिंदी में भी।
हाँ बिल्कुल, लोग, मैं जब गाती हूँ तो लोग मुझे मेरा जो फेशियल एक्सप्रेशन है वो भी पसंद करते हैं। तो एक मैंने फिल्म खुद प्रोड्यूस भी की, जलसा घर की देवी, वो यूट्यूब पे अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। और बहुत अच्छी मतलब कहानी है और काफ़ी अच्छे गाने भी हैं, रविंद्र जैन जी साहब का उसमें गाना भी है। तो I think कि लोगों को जो फिल्म है वो भी अच्छी लगेगी।
देवी जी, जो भोजपुरी के गायक हैं वो आजकल करोड़ों की गाड़ी खरीद लेते हैं, गले में मोटा मोटा सोना का चैन पहनते हैं, लेकिन आप ऐसी गायिका हैं कि आप Bihar की होकर जाकर पहाड़ों पर आप संगीत का आश्रम बनाती हैं, पूरी दुनिया से लोग आते हैं रिसर्च करने के लिए, कैसा लगता है?
देखिए बहुत अच्छा लगता है और मुझे लगता है ना कि जीवन में बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपकी सूझबूझ जो है, क्योंकि जीवन एक ही बार मिला है और मुझे लगता है कि प्रकृति के सानिध्य में जो आपको तृप्ति मिलती है वो चाहे आप कितने बड़े होटल में रह लें, कितनी भी बड़ी गाड़ियों में चल लें, और मुझे लगता है कि बहुत महंगी गाड़ी रखने का कोई फ़ायदा नहीं है। गाड़ी का उद्देश्य है कि आपको एक जगह से दूसरी जगह वो ले जाता है, उसका मेन यही कार्य है। और आप गाड़ी चाहे कितनी, मैंने तो बहुत महंगी गाड़ियों में भी मैंने, क्योंकि कई बार मैं प्रोग्राम्स करने जाती हूँ, ऑर्गेनाइजर्स के साथ बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं, उनको मैं देखती हूँ या मुझे मैं तो सफ़र करती हूँ, मैं सोचती हूँ कि इसमें चाहे चाहे वो बहुत महंगी गाड़ी हो या सस्ती गाड़ी हो, आपको सुविधा मिलती है सिर्फ बैठने के लिए। तो बै-, बैठने में जितना आपको आनंद आता है उतना किसी भी गाड़ी में आता है। तो मुझे मतलब मुझे लगता है कि ये तो बहुत वेस्टेज ऑफ मनी है और पैसे का भी सही इस्तेमाल होना चाहिए। अगर उसी पैसे को आप वैसे व्यक्ति को देते हैं जिसको कुछ ज़रूरत है, जैसे मैं क्या करती हूँ कि अगर मेरे घर में कोई स्टाफ है या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको मुझे लगता है कि ये पैसा जिसको वहाँ लगाना चाहिए, तो वो मैं उसको करती हूँ। तो हर चीज़ एक जो है ना वो एक सूझबूझ की चीज़ होती है। तो पैसे को बहुत ज़्यादा वेस्ट करना, वह वैसी चीज़ में लगाना जिसका कोई आउटपुट ज़्यादा है नहीं, तो मुझे लगता है वो मुझे उससे मैं दूर रहती हूँ। और प्रकृति जो है वो मुझे, मुझे लगता है कि बहुत आपको आनंद देता है। जब आप गंगा माँ किनारे जाते हैं तो आप इतने तृप्त होते हैं। और मैं बताऊं कि ये, अ, गंगा माँ का इस तरह का आकर्षण है, पटना में भी गंगा माँ है और ऋषिकेश में भी है, और पूरे वर्ल्ड से जो लोग बहुत सुख सुविधा में रहने वाले हैं, जो कि, अ, स्विट्जरलैंड में रह रहे हैं, अ, अमेरिका में रह रहे हैं, वो सारे लोग गंगा के सानिध्य के लिए आते हैं। तो हम, हमको बड़ा कभी-कभी प्राउड फील होता है कि हम लोग इंडिया में हैं और गंगा माँ हमारे इतने करीब है। तो हम गंगा माँ का आनंद उठाते हैं, झरनों का आनंद उठाते हैं। कभी मैं, अ, वॉकिंग पे निकल जाती हूँ, जो ठंडी ठंडी हवा मिलती है, वो मुझे लगता है कि, अ, मतलब ये तो बहुत अमीरी महसूस होती है। ये जब आपको हवा मिलेगी, जब आपको गंगा माँ मिलेंगी, और ये जो प्रकृति का सौंदर्य, ये जंगल आप जब देखेंगे तो मुझे वो टाइम लगता है कि I am super rich. तो वो काफ़ी मैं एंजॉय करती हूँ।
चलते चलते आखिरी सवाल भी पूछ लेंगे, उम्र कोई ज्यादा नहीं है, 20 वर्षों से गा रही है, काफी कम उम्र में आ गई थी। एक वीडियो आपका काफी वायरल हो रहा है, आप झारखंड गई थी और लोग उम्र दराज लोग आपका पैर छूते हैं, कैसा लगता है देवी को?
अरे ये तो मुझे मतलब क्या बोलूँ, अ, बहुत, अ, अच्छा भी लगता है, लेकिन कहीं ना कहीं मतलब एक जिसको बोलते हैं संकोच महसूस होता है कि कई बार बहुत जो, अ, उम्र के लोग हैं, अ, वो भी आ जाते हैं और वो सम्मान देते हैं। तो ये तो मतलब मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ी बात है कि जब आपसे बड़ी उम्र के लोग आपका मतलब आपके आगे झुकते हैं तो ये बहुत बड़ा सम्मान है। उन सभी लोगों को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगी। और प्लीज़ आप मतलब मैं नहीं चाहती कि लोग मेरा पैर छुएं, क्योंकि मैं अपने आप को आ, मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि मुझे लगता है आप मुझे प्यार कर सकते हैं, हाथ मिला लें, गले लगा लें, ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा। <laughs>
चलते चलते आपने भोजपुरी गा दिया, मि-, मिथिला का गाना गा दिया। एक आपका गाना है जो पूरे अंग प्रदेश, जो अंगिका का प्रदेश है, वहां खूब बजता है, परवल वाला एक आपका गाना है। भागलपुर चले जाइए, देवघर चले जाइए, शादी हो कोई भी समारोह बजता है। हम चाहेंगे कि वो दो लाइन जरूर सुनाइए।
परवल बेचे जाइब, परवल बेचे जाइब भागलपुर, ए राजा मत रह दूर, ए राजा मत रह दूर। परवल बेची बेची पायल गढ़ैब, परवल बेची बेची पायल गढ़ैबे, पायल पहिनबै जरूर, हाँ हाँ पायल पहिनबै जरूर, ए राजा मत रह दूर, परवल बेचे जाइब भागलपुर, ए राजा मत रह दूर, ए राजा मत रह दूर।
मधुर गायकी और अपने अंदाज के कारण पिछले 20 वर्षों से भोजपुरी संगीत में एक अलग मुकाम हासिल करने वाली देवी मौजूदा दौर में भी उसी तेवर के साथ नए नए प्रयोग कर रही हैं और भोजपुरी के स्टेज शो में देवी के इर्द गिर्द भी इनके समकक्ष की कोई गायिका नजर नहीं आ रही है। यही सबसे बड़ी उपलब्धि है। भोजपुरी को ऐसे कलाकारों पर गर्व है और हम निरंतर हमारा प्रयास है कि आपको भोजपुरी के विरासत के ऐसे ही कलाकारों से मिलवाएं। इस साक्षात्कार में बस इतना ही। मिलेंगे अगली बार ऐसे ही किसी कलाकार के साथ, तब तक के लिए दीजिए विदा। नमस्कार।